हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rajcomics में डोगा की borninbloodseries का पांचवा इशू, SO JA DOGA का दूसरा और अंतिम भाग। पाँच, पढ़ाई के क्षेत्र में ये बच्चे अव्वल थे। इनका रिजल्ट 95% से ऊपर था। छः, इनमें गरीब और मिडिल वर्ग के बच्चे ही शामिल हैं। शायद ऐसा इसलिए है क्योंकि गोरे गांव में उन्हीं दो वर्गों के लोग रहते। सात, ये सभी बच्चे स्वभाव से ज़िद्दी और अड़ियल थे। चीता, हमें अपना ध्यान इन्हीं विशेषताओं वाले दूसरे बच्चों पर केंद्रित करना होगा। मैंने गायब हुए बच्चों के साथ ही ऐसे बच्चों की जानकारी भी साथ ही साथ इकट्ठा की है। चीता डोगा को प्रशंसनीय निगाहों से देख रहा था। डोगा ने कमाल का पॉइंट ढूंढ निकाला था। हम सारे बच्चों पर निगरानी नहीं रख सकते, इसलिए हमें उपरोक्त सातों विशेषताओं वाले बच्चों को बाकी बच्चों से अलग करना होगा और ये काम कंप्यूटर फ़ौरन कर देगा। डोगा उत्साहित था। उस रात हत्यारे की पकड़ से बच निकले हर्ष सहित ऐसे कुल सात बच्चे और हैं चीता। हाँ, मगर इनमें से कोई भी किसी भी क्षेत्र में अवार्ड विनर तो नहीं है। तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन मारे गए सभी बच्चे भी तो अवार्ड विनर नहीं थे। एक मिनट डोगा, एक मिनट, तुम एक चीज़ मिस कर रहे हो। हत्यारा पाँच तारीख को पाँच से सात साल तक के, आठ को आठ से बारह साल तक के बच्चे और तेरह को तेरह साल तक के बच्चे उठाता है। ओह वंडरफुल, ये अद्भुत पॉइंट है चीता। यानी कि आठ तारीख को वो शिकार करेगा आठ से बारह साल तक के बच्चों का, और इन सात बच्चों में से ऐसे केवल दो ही बच्चे हैं, रोहन और रोहित। दोनों ही, दोनों की उम्र बारह साल है। अब डोगा अपनी कुत्ता फौज के साथ और भी आसानी से शिकार करेगा उस हत्यारे का। लेकिन पहले मैं ठक्कर का नार्को टेस्ट कर लूँ। तुम गोरे गांव में, गोरे गांव से जुड़ी हर खबर पर नज़र रखो चीता। क्या तुम्हें विश्वास है कि नार्को टेस्ट से तुम्हें सच्चाई पता लग सकेगी? झूठ क्या है चीता, इंसान की कल्पना। नार्को टेस्ट में सब्जेक्ट यानी मुलजिम के शरीर में सोडियम थियोपेंटॉल नामक एक केमिकल इंजेक्ट किया जाता है, जिसे ट्रुथ सीरम भी कहते हैं। शरीर में जाते ही ये केमिकल सब्जेक्ट को चेतना और अवचेतना के बीच पहुंचा देता है, जहां इंसान झूठ की कल्पना नहीं कर पाता और उसकी सच छुपाने की ताकत खत्म होने लगती है और वो उसे जुबान के जरिए उगलने लगता है। मजबूत बिल पावर वाले लोग सच छुपाने में सफल हो सकते हैं, मगर पूरी तरह फिर भी नहीं। चीता बौखलाया हुआ डोगा के पास पहुंचा। डोगा, इसका नार्को टेस्ट हो गया या नहीं? लगभग हो गया समझो, मगर ये वही बातें बता रहा है जिन्हें ये पहले भी कहता रहा है। मगर तुम इतने बौखलाए हुए क्यों? साइको ने डोगा को ढूंढने का दावा किया है। तो करने दो। मैं जानता हूँ कि साइको गायब व्यक्ति की किसी चीज़ को देखे बिना उस व्यक्ति के बारे में नहीं बता सकता, और तुम्हारी कोई भी चीज़ फिलहाल किसी के पास छूटी हुई तो छूटी हुई नहीं है। यही तो मैं कह रहा हूँ, फिर घबरा क्यों रहे हो? तुम समझ नहीं रहे हो डोगा। भले ही डोगा की कोई चीज़ साइको के पास नहीं है, लेकिन ठक्कर की तो होगी। डोगा का दिमाग भक्क से उड़ गया। पुलिस साइको के जरिए गायब ठक्कर को ढूंढती हुई यहाँ तक पहुँच सकती है, और अगर वो यहाँ आई तो ना ये जगह छुप पाएगी और ना तुम डोगा। ओ नो, तुम लाजवाब खोपड़ी के मालिक हो साले साहब। अरे लेकिन ठक्कर से मेरा काम पूरा हो चुका है, अब ये पुलिस को मिल जाना चाहिए।
इंस्पेक्टर सूर्य ने ठक्कर को एक सुनसान सड़क से बरामद कर लिया। ओह, डोगा हमारी योजना समय रहते समझ गया। इसलिए इससे पहले कि हम डोगा तक पहुँच पाते वो ठक्कर को यहाँ छोड़ गया और हम पुलिस वाले अपने आप को तोप समझ रहे थे। सर, इसको गोली मार दीजिए सर, इस खौफनाक हत्यारे को ज़िंदा रहने का कोई हक नहीं। ठहरो पांडे, जज्बातों में बहकर किसी के प्रति गलत धारणाएँ नहीं बनाई जाती। जानते हो ये शख्स किसके पास था? डोगा के पास। अगर यह बच्चों का हत्यारा होता तो डोगा इसका सर धड़ से जुदा कर चुका होता। अगर ये ज़िंदा यहाँ पड़ा है तो इसका एक ही मतलब है कि डोगा को भी इसके हत्यारा होने में संदेह है। साइको के पास अद्भुत कुदरती शक्ति है। अब इसके हत्यारे होने की पुष्टि मैं साइको से करवाऊँगा, क्योंकि इसके नौकर राघवन की हत्या में जो चाकू प्रयोग हुआ था वो दूध का दूध और पानी का पानी कर देगा कि ठक्कर हत्यारा है या नहीं। साइको बता देगा कि जिसने वह चाकू प्रयोग किया था वो इस समय कहाँ पर है। अगर वो व्यक्ति ठक्कर निकला तो ये अपने भयानक अंजाम से बचेगा नहीं। कानून में ऐसे दरिंदे के लिए फांसी से कम सज़ा नहीं। ले चलो इसे। डोगा के कदम भी उसी की ओर बढ़ रहे थे, मगर संशय में था डोगा। डोगा, ये तू क्या कर रहा है? साइको के पास क्यों जा रहा है? मेरे पास हत्यारे की वो अंगूठी है जो मुझे मेरा, मेरे कुत्ता सिपाही भूरा ने ढूंढ कर दी थी। मैं उसके ज़रिए असली हत्यारे तक पहुँच सकता हूँ और इस काम में साइको मेरी मदद कर सकता है। लेकिन उसके सामने जाना खतरे से खाली नहीं होगा। वो तो किसी वस्तु को छूकर ही गायब व्यक्ति का पता बता देगा। तुझे स्पर्श करने के बाद तो आराम से सूरज तक पहुँच जाएगा। डोगा, तू आत्महत्या की तरफ़ कदम बढ़ा रहा है। परवाह नहीं, मेरा उस हत्यारे तक पहुँचना ज़रूरी है। हालाँकि मुझे मालूम है कि उसका अगला शिकार कौन है, मगर फिर भी हत्यारे के उस तक पहुँचने से पहले मैं उस तक पहुँचना चाहता हूँ। मैं जानना चाहता हूँ कि क्या साइको द्वारा बताया गया उस बच्चे तक पहुँचने वाला दरिंदा एक ही है। हत्यारे को कंफर्म करने का इससे बेहतर दूसरा तरीका नहीं हो सकता। डोगा फ़र्स्ट फ्लोर पर साइको के आश्रम में जा पहुँचा। ओह, भीतर गुप्त अंधेरा है, मगर मेरी आँखों में गुप्त अंधेरे में भी देखने वाले इंफ्रारेड लेंस लगे हैं। साइको कहीं पर विश्राम कर रहा होगा, मगर इतना सन्नाटा क्यों है? डोगा की पलक हल्की सी झपकी, मगर दूसरे ही पल आँखें ऐसे चौड़ी हो गई मानो 440 वोल्ट की नंगी तार पर पाँव पड़ गया हो। ओह नहीं, साइको तो मरा पड़ा है। इसको किसी ने गोली मारी है और गोली मारे हुए ज़्यादा समय नहीं हुआ है। इसको किसने मार डाला? कहीं इसे भी बच्चों के उसी दुर्दांत हत्यारे ने तो नहीं मार डाला? हो सकता है उसे इस बात की आशंका हो गई हो कि देर सवेर साई को इसके लिए खतरा बन सकता है। उसी समय कमरा रोशनी से भर उठा। डोगा, तुम, तुमने मार डाला इसे? Inspector Surya? You are under arrest Doga. उफ, तुमने अपना वजूद बचाने के लिए इस बेकसूर को मार डाला, क्योंकि इसने तुम्हें ढूँढने की बात कह दी थी। उफ, राघवन की हत्या में प्रयुक्त चाकू के स्पर्श के पश्चात साई को मुझे हत्यारे तक पहुँचा सकता था। फ़िलहाल मुझे कोई सफ़ाई देने की ज़रूरत नहीं है, इंस्पेक्टर सूर्य। उफ, आज रात तुम्हें इसका और बच्चों का हत्यारा मिल जाएगा। रुक जाओ डोगा। खिड़की तक पहुँचते पहुँचते लड़खड़ा गया डोगा। ऐसे लड़खड़ाया जैसे दो बोतल शराब का नशा चढ़ गया हो। इंस्पेक्टर सूर बाज की तरह उस पर झपटा। बस डोगा, तुम्हारे और कानून के बीच की आँख मिचौली अब खत्म ही समझो। उसे क्या पता था कि डोगा की आँखों में नींद और दिल में जज्बातों की आँख मिचौली जारी थी। और कोई था जो आँख मिचौली पर अपनी लोमड़ी से निगाहें रखे हुए था। उफ! डोगा कानून की आँख की किरकिरी है और हमेशा बना रहेगा। इसी में सबकी भलाई है। तुम? कोई इसे साफ करने की कोशिश करेगा तो लोमड़ी उसे साफ कर देगी। लोमड़ी की ये बात याद रखना। डोगा को लगा जैसे नींद से बोझे लाखों से कोई सपना देखा हो। लोमड़ी? ये लोमड़ी थी। ओह, तो यही था वो चमगादड़ के कानों वाला साया जिसने ठक्कर को बांधा था। Thank you लोमड़ी, दोनों बार बड़ी आपातकालीन मदद थी तुम्हारी। तुमने ही कहा था ना सूरज कि मैं तुम्हारी आँखों में हूँ हर वक्त, तुम्हारी ज़िंदगी के रूप में। तुमने ही कहा था ना कि साथ देगी, साथ दोगी या छोड़ दोगी। अपनी जान छोड़ सकती हूँ, तुम्हें नहीं। इसलिए एक बार फिर तुम्हारी मोनिका को लोमड़ी बनना पड़ा। साइको की हत्या की खबर जंगल में आग की तरह फैली। डोगा ने मारा है उसे। हाँ, उसी का काम है, ताकि उसका भेद ना खुल जाए। साबित हो गया कि अपने फायदे के लिए डोगा निर्दोषों को भी मारता है। अब हत्यारा कभी पकड़ा नहीं जाएगा। डोगा भी बच्चों के हत्यारे जैसा ही जघन्य हत्यारा है, उसे भी पकड़ो। डोगा अदरक चाचा के पास था। देखा देखा आपने अदरक चाचा, लोग मुझे हत्यारा कह रहे हैं। मुझे लोगों की परवाह नहीं है डोगा कि वो क्या कहते हैं। बच्चों की निर्मम तरीके से की गई हत्याएँ इंसान की गिरावट का चरम सबूत है, और जब इंसान गिरता है तो वो राक्षस बन जाता है। राक्षसों के संहार के लिए जन्म हुआ था कृष्ण और राम का, जिन्होंने रावण और कंस जैसे राक्षसों का संहार किया। तो आज क्यों नहीं लेता कोई अवतार? क्या ईश्वर सिर्फ मंदिरों, मस्जिदों और गिरजाघरों में ही रह गया है? नहीं, वहाँ से निकलकर मुंबई में आ गया है, इंसाफ का रूप धरकर। देखो डोगा, भगवान राम और कृष्ण में नहीं थे। राम और कृष्ण ने स्त्री की कोख से जन्म लिया था। भगवान थे राम और कृष्ण के कर्म में, और उन्हें भगवान बनाया लोगों की आस्था ने। किसी के अच्छे कर्म ही उसको अवतार बना देते हैं। तुम्हें अर्जुन की आंख की तरह केवल अपने कर्म क्षेत्र को देखना है डोगा, तभी निशाना साध पाओगे। डोगा अभिभूत हो गया। आपका मार्गदर्शन ही तो मेरी वो आत्मशक्ति है जो पाप से लड़ाई के इस कर्म क्षेत्र में मेरे कदम टिकने नहीं देती। आशीर्वाद लेने आया था अदरक चाचा, ताकि उस हत्यारे का खूनी खेल खत्म कर सकूं। दरिंदगी की भूख लेकर निकला है, आज भूखा है डोगा। चीता का मैसेज उसे मिला। डोगा, रोहन और रोहित का घर आमने सामने ही है, इसलिए मुझे उन पर निगाह रखने में कोई परेशानी नहीं हो रही। मैं अपनी कार ठीक करने के बहाने यहाँ जमा हुआ हूँ। इस वक्त रोहन भी रोहित के घर में है। तुम उन पर निगाहें रखो। हर्ष का घर उसी गली में है, मुझे वहाँ थोड़ा काम है, मैं तुम्हारे पास थोड़ी देर में पहुँचता हूँ। लेकिन ये क्या डोगा, रोहन उसके घर से बाहर आ रहा है और और उसके हाथ में कोई शील्ड है। कैसी शील्ड? शायद किसी अवार्ड की।
हमें वो इकलौता बच्चा मिल गया डोगा, जिसे आज रात हत्यारा अपना शिकार बनाएगा, क्योंकि अब रोहन में अवार्ड विनर की विशेषता आ गई है। तुम साई की तरह उसके पीछे रहो। डोगा हर्ष के घर पे था। ये तुम क्या कर रहे हो डोगा? हर्ष को एक फ़िल्म दिखाना चाहता हूँ। फ़िल्म? इस हालत में वो फ़िल्म देखेगा? हाँ, ज़रूर देखेगा। डोगा ने टेलीविज़न को ठीक हर्ष की आँखों के सामने रखा था। डोगा फ़िल्म को नहीं, हर्ष को देख रहा था जो एकाएक चीख पड़ा। नहीं, मुझे मत मारो, छोड़ दो मुझे, जाने दो। अभी तक ये डरा हुआ तो था, मगर एकदम खामोश था। ये एकदम से चीखने चिल्लाने क्यों लगा? क्योंकि मैंने जो फ़िल्म इसे दिखाई है, इसे उसमें वही खौफनाक हत्यारा दिखाई पड़ गया है जिसे उस रात इसने बहुत करीब से देखा था। यह अभी तक खामोश था क्योंकि आप लोगों के संरक्षण में यह खुद को सुरक्षित महसूस कर रहा था, मगर हत्यारे का डर इसके दिमाग पर अभी भी हावी है, जो उसे देखते ही यथार्थ बनकर इसके सामने आ खड़ा हुआ। इसे हत्यारे की मौजूदगी का एहसास हुआ और ये चीखने चिल्लाने लगा। मैं बच्चों के हत्यारे को पहचान चुका हूँ। तुम्हारा बेटा अब जल्दी जब उसकी लाश को देखेगा तो उसके दिमाग का डर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, वो ठीक हो जाएगा। डोगा चीता के पास पहुँच चुका था। हत्यारे को रंगे हाथों पकड़ने का समय आ चुका चीता। हत्यारे को रंगे हाथों पकड़ने का समय आ चुका चीता। हाँ, मगर ये रोहन किसके घर आया है? सर, आज आपने स्कूल में रोहित को बेस्ट सिंगर का अवार्ड दिया था, मगर सर ये ट्रॉफी तो टूटी हुई है, मैंने ही इसे देखा। टूटी हुई ट्रॉफी का अवार्ड में दिया जाना अशुभ होता है सर। रोहित को हल्का बुखार ना आ रहा होता तो वो खुद आता। सर प्लीज़ आप इसे बदल कर दे दें। ट्रॉफी रोहन ने नहीं, रोहित ने जीती है। ओ नो, इसका मतलब वो हत्यारा रोहित को आज वो खूनी दैत्य किसी को किडनैप नहीं कर पाएगा चीता। डोगा उसे ऐसा करने नहीं देगा। तुम रोहन पर नज़र रखो, मेरी कुत्ता फौज के सिपाही भी वहाँ मौजूद हैं। किसी अनिष्ट की सूचना मुझे देने के लिए मैं रोहित के घर जाता हूँ। डोगा वहाँ कुछ पल विलंब से पहुँचा था। आंटी, रोहित का मोबाइल फ़ोन बाहर गिरा पड़ा था। रोहित कहाँ है? रोहित कहाँ है? मोबाइल पर ही तो उसे रोहन का फ़ोन आया था, जिसे सुनने के बाद वो बाहर गया था। मम्मी बुरी तरह आशंकित हो उठी थी। अगर मोबाइल बाहर गिरा पड़ा था तो फिर रोहित कहाँ गया? उफ, कहीं आपका मतलब है कि कहीं रोहित को वहीं बच्चों का हत्यारा? डोगा ने माँ को आश्वस्त किया, घबराना नहीं, तुम्हारे रोहित को कुछ नहीं होगा। डोगा जानता है कि वो दुर्दांत हत्यारा उसे लेकर कहाँ गया होगा। मेरा बच्चा, मेरा रोहित, उसे बचा लो डोगा। डोगा? डोगा हत्यारे के घर पर था। आज कोई बच्चा नहीं चीखेगा हत्यारे, आज चीखें सिर्फ़ तेरे गले से निकलेंगी। आज किसी बच्चे के जिस्म को नहीं काटा जाएगा, आज सिर्फ़ तेरा जिस्म काटा जाएगा, क्योंकि आज हत्यारे के बारे में डोगा पूरी तरह से आश्वस्त है। देख, ये रहा पहला सबूत, ये नग जड़ित अंगूठी जो तेरी इसी उंगली से निकलकर उस समय हर्ष के हाथ में रह गई थी जब शायद तू उसे मारने या काटने वाला था। देख, ये तुझे पूरी आ गई। उस समय ना जाने कैसे हर्ष तेरे चंगुल से छूटकर भाग निकला और तूने राघवन को उसके पीछे लगा दिया, उसे पकड़कर लाने या मारने के लिए।
जब मैं राघवन का पीछा करता हुआ ठक्कर की कोठी में पहुँचा तो इस डर से उसे तूने पहले ही मार डाला कि कहीं वो अपनी ज़ुबान से तेरा नाम न बक दे। साइको ने तेरे ही कहने पर डोगा को पकड़ने का ऐलान किया, क्योंकि तू समझ गया था कि डोगा तेरे पीछे है, लेकिन जब तुझे साइको से खतरा हो गया तो तूने उसे भी मार डाला। टीवी पर तेरे हाथ में अंगूठियाँ देखने के बाद मैं तुझे पहचान गया था। तब डोगा के खिलाफ बोलता तेरा टीवी पर प्रसारित हुआ वीडियो क्लिप जब मैंने हर्ष को दिखाया तो वह एक बार फिर डर से काँप गया। साबित हो गया कि हत्यारा तू ही है। लोभे, कोठी नंबर बारह का मालिक, तेरे से अगली कोठी ठक्कर की थी, उसका खूब इस्तेमाल किया तूने। उसके बच्चों की जन्म तिथियों का बखूबी इस्तेमाल किया तूने, ताकि कभी शक भी हो तो उस पर ही हो। उसके नौकर राघवन की मदद से ही तू उसके घर के पिछवाड़े बच्चों के शब्द दफनाता रहा। अर्जुन का शब्द तूने अपनी कोठी से ठक्कर की कोठी में फेंका था। तेरी दरिंदगी की कोई था नहीं थी। किसी आदमखोर की तरह बच्चों को क्यों मारा तूने? डोगा ने निशंसता से काट डाला था उसका एक कान। बता, तूने यह सब क्यों किया? हाँ किया ये सब मैंने, क्योंकि मुझे सभी होनहार जिद्दी वाड़ियल बच्चों से नफरत है। मेरे दो बेटे थे जिन्हें मैंने बहुत प्यार किया। चाहता था कि पढ़ लिख कर कुछ बने, स्पोर्ट्स, विज्ञान, संगीत और पढ़ाई के क्षेत्र में अव्वल रहें, अवार्ड जीतें। अपने बच्चों को मैंने लड़े लाड़ प्यार से पाला। उनकी माँ के मरने के बाद उन्हें माँ का प्यार भी दिया, उनकी एक एक ज़रूरत को पूरा किया। लेकिन बदले में मुझे क्या मिला? मेरे लाड़ और प्यार ने मेरे दोनों बच्चों को बिगाड़ दिया, जिद्दी वाड़ियल हो गए। वो मेरे कहने से बाहर चले गए। रुपए नहीं दिए तो बाप पर भी हाथ उठा दिया। आज वो दोनों कोकीन बेचने के जुर्म में जेल में सजा काट रहे हैं। उसका जिम्मेदार कौन है? और कोई नहीं, सिर्फ मैं, मैं और मेरा लाड़ प्यार। मेरे लाड़ प्यार ने उनकी नसों में जहर की तरह घुलकर किसी के प्रति दया, प्रेम और भावनाओं को मार डाला था। बच्चे और उनका बचपन गीली मिट्टी की तरह होता है, जिसे जैसा चाहे वैसा रूप दे दो। मैंने उन्हें डर से दूर रखा, भूल करने पर भी कभी कभी सज़ा नहीं दी, कभी डांटा तक नहीं, ना ही कभी मारा। मार और मज़ा का डर निकल गया तो बच्चे निरंकुश हो गए। काश मैंने उन्हें उनकी भूलों की सज़ा दी होती, उन्हें डांटा होता, ज़माने की ऊंच नीच का डर दिखाया होता। काश उनके साथ कसाई की तरह पेश आया होता तो आज वो दोनों जेल में ना होते। बस मैं दूसरे बच्चों में अपने बच्चों का भविष्य देखने लगा, जैसा मैं अपने बच्चों में बच्चों को बनाना चाहता था। उन विशेषताओं वाले बच्चों को देखकर मैं पागल हो जाता था। मुझे लगता था कि वो बच्चे लाड़ प्यार में बिगड़ जाएँगे, उन्हें सुधारना ज़रूरी था। मैं उन्हें सुधारने के लिए यहाँ लाता था, उनके साथ कसाईयों जैसा व्यवहार करता था। वो पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं तो क्या उन्हें लाड़ करूँगा? डंडे मार मार कर तोड़ डालूँगा उनकी हड्डियाँ। तू दिमागी रूप से पागल है, खूंखार दरिंदा है लोभे, मगर तूने ठक्कर को क्यों फंसाना चाहा? उसके तीनों होनहार बच्चों की तारीफें मैं सुन नहीं पाता था। फिर उन बच्चों को मारने के बाद जब मेरा जुनून उतरता था तो मुझे पकड़े जाने का डर सताता था। खुद को बचाने के लिए ही मैंने ठक्कर को निशाना बनाया, और अब तू मेरा निशाना बनेगा डोगा। हा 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 हा। मैं मासूम बच्चा नहीं लोबे जो तू मुझे काट डालेगा। डोगा ने वही चाकू खींचकर बाहर निकाला। मैंने तुझसे कहा था कि आज काटा सिर्फ तू जाएगा। दरिंदगी की भूख लेकर निकला है, आज भूखा है डोगा, तेरे टुकड़े टुकड़े। उफ, आज रोकना होगा नींद को, वरना ये खूंखार हत्यारा मुझे हमेशा की नींद सुला देगा।
आए तो नींद मीठी होती है, मगर चार रातों से ना आई हो तो बड़ी बेरहम होती है। लाख संभाला डोगा ने नींद का झटका खा ही गया। लोबे की आंख में तब शैतान नजर आने लगा। हा हा हा, तू भी एक बिगड़ा हुआ बच्चा है डोगा। पगलाया हिंसक कुत्ता लग रहा था लोबे। आ हा हा हा, तुझे बहुत तड़पाऊंगा रे डोगा। तू बड़ा होकर तू अच्छा बच्चा बनेगा डोगा। ये देख, इस हथौड़े से मैं तेरी उंगलियों को कुचल डालूंगा। हा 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 हा। खबरदार, दरिंदगी सिर्फ डोगा दिखाएगा। दरिंदे, उसे उठने तो दे। सोया नहीं है डोगा, तुझे मौत की नींद सुलाए बिना नहीं सोएगा डोगा। ओह, तू भी बिगड़ी हुई बच्ची है, तुझे भी सुधार की ज़रूरत है। हा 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 हा, तेरी गिच्ची मेरे हाथ में आ गई है, अब सुधर जाएगी। हा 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 हा। सुधार की ज़रूरत तुझे हराम खोर। उफ, थैंक यू डोगा, सच्ची मददगार हो मेरी। तो अभी जाना नहीं, लोगों ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाए थे कि मैं हत्यारे को ले गया। उन्हें बताना ज़रूरी है कि हत्यारा ठक्कर नहीं था, उसके हत्यारा होने का कोई ठोस सबूत नहीं था। अंगूठी उसकी उंगली में आई ज़रूर थी, पर उसकी उंगली में अंगूठी पहनने का कोई निशान नहीं था। फिर मरने के लिए कैसे छोड़ जाता मैं उसे? यह है हत्यारा, बच्चों का असली हत्यारा, वो दरिंदा। अब दिखाओ इस पर दरिंदगी, तुम्हारे लिए ही लाया हूँ मैं इसे। डोगा कानून की इज्जत करता है, वो भी किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं देता। लेकिन मैं कहता हूँ कि ये बचना नहीं चाहिए, इसकी दुर्गति होनी चाहिए। और अगर आज ऐसा नहीं हुआ तो फिर डोगा को इल्ज़ाम मत देना कि वो हत्यारे को क्यों ले गया। तुम्हारे कमज़ोर हाथों से बचाकर जो उसकी जान तक ना ले सके। दरिंदे पर पत्थर बरसते रहे, जिसमें लहूलुहान होता रहा उसका। आहा, रामलाल के बच्चे, हर्ष को उसकी लाश ज़रूर दिखा देना। उसका डर इसकी लाश को देखकर ही दूर होगा। अब बुरी तरह बोझिल हो रही थी डोगा की पलकें सब। तब डोगा लोमड़ी की तरफ आगे बढ़ा। तुम रुकी, एहसानमंद हो तुम्हारा। उफ, तो तुमने तीन दफ़ा मेरी मदद की, मैंने एक दफ़ा भी तुम्हारा शुक्रिया अदा नहीं किया। Thank you, thank you, thank you very much. लोमड़ी, अरे ये क्या, मुझे तो यहाँ रुकना ही था डोगा, क्योंकि मैं तुम्हारी जीत देखना चाहती थी। मैं तुम्हारी एहसानमंद हूँ कि तुमने मुझे ये अवसर दिया डोगा। ना चाहते हुए भी डोगा उस अप्रत्याशित स्थिति से खुद को अलग ना कर सका था। वो एहसास अद्भुत था, एक मीठा एहसास। होठों पर उस एहसास को समेटे इस बात से बेखबर सो रहा था आज सूरज की मोनिका के चेहरे पर भी उसे गहरी नींद में देखकर एक अद्भुत सुकून भरा एहसास था। सो रहा है, आराम करने दो। हाँ, अब मैं भी आराम से सो सकूंगी, क्योंकि अब आराम से सो रहा है मेरा डोगा। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं डोगा सीरीज़ की किसी अगली, सॉरी, डोगा की बॉर्न एंड ब्लड सीरीज़ के छठवें इशू वफा में। क्रूर मुंबई में फंसी एक मासूम, नाम है जिसका वफा, फिर भी तलाश रही है वफा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं वफा के वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।